এই প্রথমবার VIsion24-এর মুখোমুখি আরএসএস প্রধান তথা মুসলিম রাষ্ট্রীয় মঞ্চের উপদেষ্টা INDRESH KUMAR। দেশের স্বাধীনতা নিয়ে প্রশ্ন তুললেন তিনি।
कि वो कागज़ हमारे लिए कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। अंग्रेज अवैध रूप से आए थे और वो यहाँ से चले गए और हमारे पास सत्ता आ गई। ये सारे डॉक्यूमेंट्स का गुलाम नहीं भारत को बनना चाहिए।
দাবি করলেন সমস্ত দেশকে কমনওয়েলথ থেকে বেরিয়ে আসা উচিত।
मैं कॉमनवेल्थ के सब देशों को ये कहूँगा कि now they should leave Commonwealth.
Netaji সুভাষকে নিয়ে অনেক অজানা তথ্য নিয়ে সরব হলেন তিনি।
यूएनओ में आज भी जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें सुभाष को वार अपराध, युद्ध अपराधी के रूप में आज भी वहाँ नोटिस किया जाता है।
দেখুন অকপটে INDRESH KUMAR।
নমস্কার, VIsion24-এর পর্দায় আমরা পৌঁছে গেছি আরএসএস চিফ INDRESH KUMARজির কাছে। তো আমরা কথা বলে নেবো INDRESH KUMARজির সঙ্গে। नमस्कार INDRESH जी।
नमस्कार।
तेईस जनवरी अभी कुछ दिन पहले ही गुजरा और सबसे बड़ी बात है कि मोदी सरकार ने इस पहली बार एक स्ट्रांग पदक्षेप लिए हैं फाइल निकालने में, तो इस बारे में आप क्या कहते हैं?
ऐसा है कि सन 1945 से ही देश में और विश्व में एक ज़बरदस्त मांग थी कि आखिरकार नेताजी की मृत्यु हुई या नहीं हुई, विमान दुर्घटना हुई या नहीं हुई। और उसी समय से एक विवाद बना और एक बड़ा समूह था जिसके ये लगा कि उनकी विमान दुर्घटना नहीं हुई है, और उसमें लगे जगह जगह पर ये बात भी लगाई गई, क्योंकि ब्रिटिश हुकूमत ने इस बात को साफ सुथरे शब्दों में बोला था, not due to the Quit India movement led by Bapu और पंडित नेहरू, क्योंकि क्विट इंडिया मूवमेंट जो थी ये धीरे धीरे शांत हो रही थी। तो उन्होंने कहा उसके कारण नहीं, बल्कि the revolution created by Netaji Subhash Chandra Bose. Bharat के लोगों ने ब्रिटिश आर्मी में और भर्ती होना बंद कर दिया और वो आज़ाद हिंद फौज या इंडियन नेशनल आर्मी की तरफ झुकने लगे। उसी समय के अंदर ये भी ध्यान में आया कि देश की नभ सेना, जल सेना और स्थल सेना, इनके अंदर ब्रिटिश हुकूमत जो ऑर्डर दे रही थी उन्होंने इनको मानने से इनकार कर दिया था। और सबसे पहले जल सेना में इस बात का स्वर उभरा।
तब अंग्रेज ने ये कहा कि जब भारत के लोग फौज में भी भर्ती नहीं हो रहे, फौज भी हमारा हुक्म नहीं मान रही, प्रशासन और पुलिस भी हुक्म नहीं मान रही, अब हम किसके सहारे भारत पर राज करेंगे। और इसलिए अगर सुभाष की क्रांति नहीं रुकी तो हमें बहुत जल्दी से भारत छोड़ना पड़ेगा। और इसलिए ब्रिटिश हुकूमत और दुनिया की अनेक ताकतें इस बात की कोशिश में थी किसी तरह से सुभाष सीन से हट जाए, क्योंकि अगर सुभाष रहेंगे तो पूर्ण स्वराज देना पड़ेगा और पूरा भारत जाएगा। अगर कांग्रेस आ जाएगी तो हम प्ले कर सकते हैं। और इसलिए सुभाष को दृश्य से गायब करना ये कहीं ना कहीं ब्रिटिश हुकूमत को और कांग्रेस में जो सत्ता के मोह में फंस गए थे उनको लगता था। और इसलिए जनता में एक स्वर था कि सुभाष का सत्य पता लगना चाहिए। और ये बात निसंकोच कही जा सकती है, अगर सुभाष रहते तो अंग्रेज को जाना पड़ता और हमें पूर्ण स्वराज और अखंड भारत मिलता। उनके चले जाने के बाद और कांग्रेस के कुछ नेता स्वार्थ में फंसे और उन्होंने <clears throat> विभाजन को स्वीकृति दी और बापू को उन्होंने मौन कर दिया। बापू के मौन धारण करने से अंग्रेज और पंडित नेहरू के नेतृत्व में कांग्रेस और जिन्ना के नेतृत्व में मुस्लिम लीग, इन्होंने भारत के विभाजन के षड्यंत्र को रचा और उसको प्रत्यक्ष कर डाला। अगर बापू चुप नहीं होते तो शायद ये नहीं कर पाते, सुभाष रहते तो बिल्कुल नहीं कर सकते थे। तो इसलिए इस रहस्य से पर्दा उठना चाहिए। उसी समय में पूरे भारत से और विश्व से बहुत बड़ा धन करोड़ों करोड़ में, हजारों करोड़ में संग्रह हुआ। वो भी बैंकों में जमा हुआ, इसलिए लोगों के मन में थी कि वो सब धन कहाँ है। तो इसलिए इस सत्य को जानना, इन सब सत्यों को जानना एक मांग थी। भारत के लगभग 125 करोड़ लोगों की ये डिमांड थी, डेमोक्रेटिक डिमांड थी। मीडिया के अंदर भी समय समय पर इसके स्वर उभरते रहते थे, नेताजी से जुड़ी हुई अनेक संस्थाओं के लोग भी स्वर को उभारते रहते थे। पर इतने वर्षों से पेंडिंग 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 होता रहा। वर्तमान एनडीए सरकार ने और उस सारे सत्य को लोग जान सके जबकि ये लगता था कि फाइलों में कितना घपला हुआ होगा और कितना परिवर्तन होगा, ये भी कहा नहीं जा सकता है। परंतु तो भी सत्य जानने के लिए मार्ग तो यही है। फिर विश्लेषण होंगे तो चीर फाड़ करेंगे तो अपने आप कुछ चीज़ें और नहीं निकल आएँगी जो फाइलों में नहीं होंगी। तो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एनडीए सरकार के द्वारा 23 जनवरी को इस वर्ष और फाइलों को खोल देना, यह एक बहुत बड़ी भारतीय जनता की, देशभक्तों की और सत्य जानने वालों की जीत है, जो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में इस जीत को प्राप्त किया गया। तो इसलिए नरेंद्र मोदी और वर्तमान की एनडीए सरकार, बीजेपी के लोग बहुत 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 बधाई के पात्र हैं कि उन्होंने एक श्रेष्ठ कार्य को के होने के लिए रास्ता खोल दिया। और दूसरा, परिवार के लोग और जनता जो इस मांग के लिए लड़ रही थी, ये एक किस्म से समाज की विजय का भी प्रतीक है कि डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी में आम जनता ही और ताकतवर होती है, इसलिए उसकी ताकत की जीत का भी ये एक बहुत बड़ा सुअवसर है। इसलिए जनता को बधाई है और सरकार को धन्यवाद है कि उन्होंने एक महत्वपूर्ण कार्य को संपन्न किया। अब आगे फाइलें खुलती चली जाएंगी। मैं ये ज़रूर कहूँगा कि फाइलें खोलने के प्रयत्न में लंदन में, मास्को में, जापान में, अमेरिका, जहाँ जहाँ भी और चेकोस्लोवाकिया है, फाइलें हैं, वो सब खोलनी चाहिए।
लेकिन इंद्रेश जी, एक बात जो और सोच में डाल रही है कि इससे पहले कांग्रेस सरकार राज करके गई है, तो फाइल ये भी तो हो सकता है कि बहुत सारी फाइल्स में हेर बदल किए गए हो।
ऐसा है कि लोगों को ये शुरू से शक तो रहा है, बल्कि शक ही नहीं है, उनको लगता है निश्चित रूप से हुआ है। यानी पब्लिक माइंड ये है कि उन फाइलों से खेला गया है। परंतु अब जो भी है जब आएंगी तो मुझे लगता है अगर फाइलों से खेला गया होगा तो कहीं ना कहीं वो उसका भी प्रमाण छूटता है। कहते हैं जो चोरी करता है, हेरा फेरी करता है और झूठ बोलता है, वो कुछ ना कुछ ऐसे प्रमाण छोड़ जाता है जिससे पकड़ में आ जाता है। तो इसलिए इन फाइलों का खुलना भारत में और विदेशों में ये अधिक महत्वपूर्ण है। और अगर उससे जो कुछ भी छेड़छाड़ हुई होगी वो भी कहीं ना कहीं पकड़ में आ जाएगी, क्योंकि वो कितना भी चतुर हो पर वो कुछ ना कुछ संकेत साइंस छोड़ जाता है। पर मैं तीन चार बातें आपके चैनल के द्वारा ज़रूर कहूँगा। पहली बात, यूएनओ में आज भी जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें सुभाष को और वार अपराध, युद्ध अपराधी के रूप में अच्छा। आज भी वहाँ नोटिस किया जाता है। तो इसलिए अविलंब यूएनओ नेताजी एक देशभक्त और मानवतावादी हैं। वो भारत के सम्मान और स्वतंत्रता और विश्व के कल्याण का रास्ता है, इसलिए उनको युद्ध अपराधी की संज्ञा से यूएनओ से मुक्त करे, ताकि यूएनओ के द्वारा जो चला लगातार पाप हो रहा है और अपराध हो रहा है, तो यूएनओ भी उस अपराध से मुक्त हो सके। दूसरी बात, और इस सत्य पर जो भी पर्दा डला हुआ है वो निस्संकोच सामने आए, ताकि लोग सच और झूठ के अंदर अंतर समझ सकें, ठीक और गलत को जान सकें। तीसरी इस बात को डिमांड करेंगे हम, और वो ये कि 30 दिसंबर 1943 में पोर्ट ब्लेयर में तिरंगा जिमखाना क्लब में लहरा कर उन्होंने दिल्ली चलो की बजाय अब दिल्ली दूर नहीं है, यानी we are nearer to freedom, हम स्वतंत्रता के निकट हैं, किया था। अगर ऐतिहासिक दृष्टि से विचार किया जाए तो 15 अगस्त उन्नीस ये दूसरा स्वतंत्रता दिवस है। पहला स्वतंत्रता दिवस 30 दिसंबर 1943 बनता है। तिरंगा लहकर स्वतंत्र भारत का उन्होंने उद्घोष किया और विश्व के अनेकों देशों ने उसको मान्यता भी दी। पहला स्वतंत्रता दिवस 30 दिसंबर 1943 का ऐसा है कि जिसके अंदर अखंड भारत और पूर्ण स्वराज के स्पष्ट संकेत थे। 15 अगस्त उन्नीस ऐसा स्वतंत्रता दिवस है। भारत का पहले विभाजन हुआ, करोड़ों लोग उजड़े, लाखों लोगों का कत्लेआम हुआ, लोग दूर दर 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 भटकते गए और इसलिए विभाजन और मौत और उजड़ना, इस पीड़ा में से वो आज़ादी का दिन आया है।
इंद्रेश,
इसलिए जिन्होंने आज़ादी दिलवाई उन्होंने विभाजन भी किया। चौथी मांग ये करूँगा कि इसलिए 30 दिसंबर 1943 जो है अंडेमान में उसको अंडेमान दिवस के रूप में या उसको एक देशभक्ति के रूप के अंदर मनाया जाना चाहिए। सुभाष बाबू ने अंडेमान निकोबार का नाम शहीद स्वराज द्वीप समूह किया था। As a first president of independent Bharat उनका ये पहला फरमान था। क्यों किया था? क्योंकि अंडेमान निकोबार सैकड़ों जो आइलैंड हैं उसमें बहुत सारे आइलैंड के नाम जो हैं, कोई रोज़ पर है, कोई वाइपर है, कोई हैवलॉक पर है, कोई निकोबार पर है, कोई ह्यूम पर है, यानी उनमें से ऐसे जहाज़ और ऐसे लोग, अंग्रेज़ सेनापति जिन्होंने क्रांतिकारियों पर बहुत अत्याचार किए और स्वतंत्रता संग्राम को कुचलने की कोशिश की।
तो ऐसे जो अनेक बड़े ब्रिटिश और क्रूर अत्याचारी अफसर थे, उनके नाम पर उन आइलैंड्स के नाम कर दिए गए। तो बहुत दुखद है और दो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और इसलिए आज की सरकार ने पुनः उसको शहीद स्वराज द्वीप समूह इस प्रकार से कहना चाहिए। The group of island known as Shaheed and Swaraj, यानी जो स्वराज के लिए शहीद हुए, सेलुलर जेल और वाइपर जेल, इसको ऐसे स्मारकों के रूप में विकसित करना चाहिए जिससे भारत और विश्व ये जान सके कि स्वतंत्रता और कितनी महत्वपूर्ण और मौलिक आवश्यकता है। गुलामी की रोटी और गुलामी के अंदर का सम्मान, लोग इसको ठुकराते हैं, कहते भूखे रह लेंगे भाई, थोड़ा कष्ट में रह लेंगे, पर इज्जत से रहना चाहते हैं, आज़ादी से रहना चाहते हैं। तो नेताजी ने रोटी कपड़ा मकान ही नहीं, स्वतंत्रता, सम्मान और संस्कृति भी मनुष्य की और समाज की मूलभूत आवश्यकता इसको स्थापित किया। इसलिए और एक पैट्रियोटिक और स्मारक के रूप में सेलुलर और अंडमान इसको विकसित करना चाहिए, वाइपर जेल को। वहाँ पर ऐसा प्रोजेक्ट लाना चाहिए कि भारत से और विश्व से लोग और देशभक्ति कैसा एक चमत्कार है इसको ठीक समझने आए और अत्याचारों से और किसी भी देश की स्वतंत्रता और सम्मान को कुचला नहीं जा सकता है, बल्कि लोग उसमें और अधिक बलिदान देने के लिए आगे बढ़ते हैं। ऐसा एक अद्वितीय देशभक्ति का स्मारक इसको स्थापित किया जाना चाहिए।
इंद्रेश जी, एक बात अभी जो आपने कहे कि देश का विभाजन, उसके बाद ट्रांसफ़र ऑफ पावर, जिसमें लिखा गया था डोमिनियन स्टेट, डोमिनियन स्टेटस, तो ये डोमिनियन स्टेटस, देश का विभाजन और ट्रांसफ़र ऑफ पावर की मतलब सच्ची मतलब क्या आज़ादी है, इंडिपेंडेंट है?
आज़ादी के लिए जो प्रक्रिया ली गई कानून सम्मत बनाकर, वह देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। इसलिए इस प्रक्रिया को उस समय के जो कांग्रेस के नेता थे उन्होंने इस पर सख्त कदम उठाना चाहिए था। और वो कौन होते हैं? वो तो विदेशी थे, अत्याचारी थे और उन्होंने अवैध रूप से कब्जा किया था। और इसलिए वो कानून सम्मत बिठाकर और आज़ादी के लिए और ऐसे कानून या ऐसी प्रक्रिया जो उन्होंने ली, देश ने बड़ा सीधा कहना चाहिए था, no transfer of power, you quit Bharat, we will take over the Bharat. इसलिए ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है जो प्रक्रिया हुई।
परंतु अब हो चुकी है तो मुझे लगता है कि हमने उसकी गुलामी, दास्ता या हैंडीकैपनेस से निकलना चाहिए। और उनका ये है कि वो ठीक है, ब्रिटिश थे, उन्होंने अपने कानून बनाए होंगे, पर वो हमारे लिए कोई मार्गदर्शक नहीं है, शायद उसकी हमें ज़रूरत नहीं है। वो आक्रांता बनकर आए थे, उन्होंने कौन सा यहाँ पर हमारे राज्यों से पावर ट्रांसफ़र के कौन सा उन्होंने रास्ता अपनाया, कर लिया कब्जा और कब्जा हो गया। तो जितनी भी रियासतों पर उन्होंने कब्जा किया तो कौन सी ट्रांसफ़र के डॉक्यूमेंटेशन डॉक्यूमेंट बने थे? आए, कब्जा कर लिया, ठीक है, बस वो चले गए और हमने अपनी सत्ता, अपने देश की प्रांतों की सत्ता ले ली। Now it is our business. इसलिए जो ट्रांसफ़र ऑफ डॉक्यूमेंटेशन है, जो भी है बने, मेरे से पूछोगे, ये जो अंग्रेज सत्ता थी उसके अपने डॉक्यूमेंट्स हैं, हमारे लिए उनकी कोई नैतिक मूल्य नहीं है, हमारे लिए वो गैर कानूनी है और अनैतिक है। हमने अंग्रेज बाहर निकाल दिए और अपना देश हमारा था, हमारा राज था, कोई हम विदेशी नहीं थे जो उन्होंने ट्रांसफ़र किया, बल्कि उन्होंने जितने साल राज रखा वो अपराध था और गैर कानूनी और अनैतिक था। इसलिए देश हमारा था, वो आए थे, उन्होंने ज़बरदस्ती यहाँ कब्जा किया, कई तरह की नीतियाँ अपनाकर फूट डालकर राज करने की कोशिश की, अत्याचार करके राज करने की कोशिश की, हमने उनको निकाल दिया। इसलिए all are meaningless for us. यह है स्वाभिमान देश की जनता का, ब्यूरोक्रेट्स का, राजनीतिज्ञों का और बौद्धिक जगत का बनना चाहिए कि वो कागज़ हमारे लिए कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। अंग्रेज अवैध रूप से आए थे और वो यहाँ से चले गए और हमारे पास सत्ता आ गई। ये सारे डॉक्यूमेंट्स का गुलाम नहीं भारत को बनना चाहिए। स्वाभिमान से भारत ने कहना चाहिए ये इमोरल है, इसलिए हमारे लिए इसकी कोई कीमत नहीं है। और आज भी अगर कहीं पर कोई ऐसा छोटा मोटा पेच फंसा हुआ हो तो उसको तुरंत ख़त्म कर देना चाहिए और उसके लिए कोई प्रक्रिया नहीं। The rule was illegal, immoral, so it has gone, now it it is, ये हमारा था देश और हमारा है, हमने किसी से लिया नहीं है, उसलिए उनका उपकार नहीं है। इस रूप में ही देश का स्वाभिमान स्थापित होना चाहिए।
तो सर और एक चीज़ सामने आ रहा है कॉमनवेल्थ। तो हम आपको नहीं लगता कि अभी कॉमनवेल्थ जिसका हेड ऑफ़ स्टेट ब्रिटेन के रानी है तो इससे क्विट करना चाहिए?
अगर कॉमनवेल्थ के रूप में इस देश के अंदर कोई भी दखल है, उसको ख़त्म करना चाहिए। और दूसरा, कॉमनवेल्थ ये इस बात का प्रतीक था कि जो ब्रिटिश रूलर थे और जिन देशों पर उन्होंने रूल किया, उनकी ये क्लब है। तो मुझे लगता है इस हैंडीकैपनेस से निकलना चाहिए। कॉमनवेल्थ इरेलीवेंट है अब, ब्रिटिश हुकूमत दुनिया के देशों से ख़त्म हो गई है और इसलिए मैं कॉमनवेल्थ के सब देशों को ये कहूँगा कि now they should leave Commonwealth और इसको उन्होंने करना चाहिए। इसलिए देशों ने स्वाभिमानी बनकर खड़ा होना चाहिए और इस दासता का प्रतीक जो कॉमनवेल्थ है और ब्रिटिश साम्राज्य का प्रतीक कॉमनवेल्थ जो है, इस ब्रिटिश साम्राज्यवाद और इन देशों पर दासता के उस प्रतीक को समाप्त करना चाहिए। और अगर इंग्लैंड समझदार है, उसने भी स्वयं डिसमिस करना चाहिए, अगर वो मानवतावादी है, अगर वो सेकुलर है, अगर वो डेमोक्रेट है। अन्यथा कॉमनवेल्थ ये बताती है कि ब्रिटिश साम्राज्यवादी थे, हैं, तो ये उनके ऊपर कलंक लगा रहेगा। उन्होंने भी कलंक से मुक्ति लेनी चाहिए और जो लोग उसके सदस्य हैं उन देशों ने भी स्वयं होकर इस कॉमनवेल्थ को समाप्त कर देना चाहिए और वहाँ से छुट्टी ले लेनी चाहिए और एक स्वाभिमानी राष्ट्र के रूप में और समाज के रूप में जीना चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद INDRESS KUMAR जी, हमारे साथ जुड़े रहने से बहुत बहुत धन्यवाद।